जय माता दी दोस्तों, आप सबका मेरे YouTube चैनल पर स्वागत है और आज आपका ये दोस्त बात करेगा। nifty देखिए आया है 17,500, जी हाँ nifty आ गया है 17,500 पर और काफ़ी भयभीत हैं लोग, काफ़ी डरे हुए हैं लोग। तो nifty एट 17,500 ये मौका है या धोखा है? देखिए मौका मतलब खरीदें कि यहाँ पर बेचें, nifty और गिरेगा। तो टू मी ये एक नीट क्लीन क्लियर मौका है। और देखिए मैं कोई लॉन्ग टर्म की बात नहीं कर रहा हूँ कि दो साल में पच्चीस हज़ार हो जाएगा, दस साल में एक लाख हो जाएगा। हम बात कर रहे हैं इमीडिएट शॉर्ट टर्म की और नियर टर्म की बात कर रहा हूँ और पूरे लेवल्स दूंगा। मतलब कि अगर गिर गया, ये लेवल टूट गया तो स्टोरी ख़त्म, शॉर्ट टर्म की स्टोरी ख़त्म। तो मुझे लगता है nifty एक नीट क्लीन क्लियर मौका है और मैं पूरा आपको टेक्निकली एक्सप्लेन करूंगा। तो देखो दोस्तों, ये है nifty का टेक्निकल चार्ट। देखिए ये है nifty का टेक्निकल चार्ट और यहाँ पर अगर आप देखें nifty ने यहाँ पर अगर आप देखें तो एक बड़ा अपमूव दिया, यहाँ पर एक बड़ा अपमूव दिया। तो देखिए चार्ट को इनलार्ज कर लें, दो दिन में देखें यहाँ पर सत्रह हज़ार नौ सौ साठ सत्तर गया था, नौ सौ अस्सी, अठारह हज़ार मान लें, पाँच सौ पॉइंट। देखिए पाँच सौ पॉइंट साफ हो चुका है। और एक चीज़ आप देखें यहाँ पर, मुझे लगता है ये 17,350, 17,366। देखिए मैं कोई बहुत लॉन्ग टर्म की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर मैं गलत हूँ तो ये लेवल टूट जाए तो मैं गलत हूँ। मेरा ये मानना है कि nifty इसके नीचे की क्लोजिंग नहीं देगा, इसके नीचे चला गया। ये 17,352 का लेवल है, 17,350 इसके नीचे चला गया तो शॉर्ट टर्म के लिए दिक्कत है। देखिए मैं कोई लॉन्ग टर्म की बात नहीं कर रहा हूँ कि दो साल में पच्चीस हज़ार हो जाएगा। सत्रह हज़ार हम देखें तो चार सौ नब्बे चल रहा है, सत्रह हज़ार तीन सौ पचास ये मेरा लेवल है। इसके नीचे की क्लोजिंग आ जाए तो मानो ये मौका नहीं है, बट शॉर्ट टर्म में मुझे लगता है खरीदना चाहिए। काफ़ी अहम सपोर्ट है ये, काफ़ी अहम सपोर्ट है, काफ़ी ऊपर नीचे हुआ है। और यहाँ पे देखें आप, और nifty ने देखिए तो मैंने सपोर्ट निकाला और यहाँ पे देखें आप, nifty ने यहाँ पर एक पिवट तोड़ा था, ये वाला, ये देखिए ये एक पिवट तोड़ा था, इसको इनलार्ज कर लीजिए और इसी के आसपास मुझे लगता है सपोर्ट मिलेगा। I feel Nifty should reversal, reverse होना चाहिए, इन्हीं लेवल्स के आसपास से रिवर्स होना चाहिए। ये तो मेरा मानना है nifty पर। और अब देखिए nifty के बाद nifty bank, देखिए ये रैली जो लीड हुई है वो nifty bank ने एक इंपॉर्टेंट रैली दी थी। और यहाँ पर अगर आप देखें जिस तरीके से nifty में मैंने सपोर्ट दिखाया, ये ये लेवल्स हैं nifty Bank के। देखिए ये लेवल्स हैं nifty Bank के। ये थोड़ा सा और इनलार्ज कर लीजिए, ये ये जो लेवल है 37,666 का, तो इसको भी सैंतीस हज़ार छः सौ, छः सौ पचास मान लें। इसके नीचे की क्लोजिंग आया तो दिक्कत है, इसके नीचे की क्लोजिंग आया तो दिक्कत है। एल्स आप देखें ये, ये गैप बना था, मार्केट ने इस गैप को फिल करा है, सारे पिवट्स तोड़े हैं। देखिए इस पिवट को गैप के साथ तोड़ा था, ये देखिए ये वाला जो पिवट है nifty Bank का, इसको, इसको गैप के साथ तोड़ा था, ऊपर गया, रिवर्सल हुआ, थोड़ा सा करेक्शन आया, इस गैप को फिल करा है। मतलब कि मेरा ये स्ट्रांग बिलीव है, जो लेवल्स मैं nifty nifty Bank के आपको दिखा रहा हूँ, Nifty nifty bank should reverse, मतलब कि या तो इन स्तरों से या इससे पहले सपोर्ट मिलेगा और ये इनमें रिवर्सल देखने को मिलना चाहिए। तो मेरा व्यू nifty पे भी पॉजिटिव है, nifty Bank पे भी पॉजिटिव है। टू मी दोनों पे ना खरीदारी करनी चाहिए डिक्लाइंस पर। तो ये तो nifty nifty Bank हुए। अभी देखिए मैं आपको दिखाता हूँ रिलायंस इंडस्ट्रीज। ये है देखिए रिलायंस इंडस्ट्रीज का टेक्निकल चार्ट। इसमें देखें तो वो चार्ट पे जरा सा भी डिस्टॉर्शन नहीं हुआ है, चार्ट पे जरा सा भी डिस्टॉर्शन नहीं हुआ है। और चार्ट्स पे अगर हम देखें यहाँ पर, ये एक चीज़ आपको बोल दूं, देखिए मैं आपको तीन चार stocks दिखाऊंगा और जो आखिरी में stock दिखाऊंगा वहाँ पे मतलब कि मुझे लगता है कि काफ़ी बड़ी री रेटिंग भी देखने को मिलेगी। वो कैश सेगमेंट का stock है, तो एक तो आप सबसे विनती है कि वीडियो को आखिरी तक देखिएगा, और अगर आपने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हुआ है तो विनती है आप सबसे कि चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो देखिए रिलायंस में ये एक अहम सपोर्ट है, 2530 का एक अहम सपोर्ट है। आज भी अगर आप देखें तो 2586 के अराउंड के लोज लगे हैं, तो करेक्शन पे मुझे लगता है अगर 2550, 2570, 2550, 2570 वो लेवल्स आते हैं तो खरीदना चाहिए। और ये 2530 का क्लोजिंग बेसिस का स्टॉप लॉस है। तो जैसे वॉरेन बफेट जी भी बोलते हैं ना, when buy when the fear is there, तो भैया जब रिलायंस गिरेगा पैनिक में 2570, 2550 के अराउंड मिले और आज भी 2586 के अराउंड आया था तो खरीदना चाहिए, तो फेयर में खरीदना चाहिए। और अगर हम गलत हैं तो हमारे पास स्टॉप लॉस है। मुझे नहीं लगता है कि रिलायंस आनन फानन में ये वाले लेवल्स तोड़ेगा, मुझे नहीं लगता है कि रिलायंस आनन फानन में लेवल्स तोड़ेगा, तो रिलायंस पे भी मेरी खरीदारी की राय है। दूसरा जो मुझे काफ़ी अच्छा stock लग रहा है वो है H D F C bank. देखिए H D F C bank मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, और यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर वीकली चार्ट्स पर यहाँ पर एक breakout सा देखने मिला था, 1392 के अराउंड stock भागा। और अगर हम डेली चार्ट्स को देखें तो डेली चार्ट्स पे मुझे लगता है अगर ये वाले लेवल्स आ जाएं, 1450 के अराउंड के लेवल्स आ जाएं, 1450 के अराउंड के लेवल आ जाएं तो वो बेहतरीन स्तर हैं। ये 1420 on closing basis stop loss है। रिपीट कर रहा हूँ, 1420 क्लोजिंग बेसिस का स्टॉप लॉस है। 1450 के लेवल्स आ जाएं तो वो मुझे लगता है ब्लाइंड लेवल्स हैं, ब्लाइंड लेवल्स हैं, आंखें बंद करके रिस्क वर्थ टेकिंग है जी, रिस्क वर्थ टेकिंग है। तो देखिए तीन stocks तो मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ, मैंने आपके साथ शेयर करा रिलायंस इंडस्ट्रीज, आपके साथ शेयर करा मैंने H D F C bank share कर रहा हूँ मैं आपके साथ, और अभी आगे चल के दो stock शेयर करूंगा, दो मैं ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ, nifty nifty bank भी शेयर करा है, और एक stock IT space से भी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, वो है इन्फोसिस। देखिए ये इन्फोसिस का टेक्निकल चार्ट है, हम सब लोग जानते हैं कि भैया ये stock काफ़ी समय से अंडर परफॉर्म कर रहा है और मुझे लग रहा है ये एक डाउनवर्ड स्लोपिंग फ्लैग में चल रहा है, मार्केट की करेक्शन में भी डिस्टॉर्शन नहीं हुआ है। तो मुझे क्या लग रहा है, इसको ट्रेड करने के दो तरीके हैं। एक तो जब ये फ्लैग से breakout ले तब ट्रेड करें, एल्स करेक्शन में मतलब अगर ये डाउनवर्ड चैनल के आसपास आ जाए, 1560 के अराउंड आ जाए तो खरीदना चाहिए। और मुझे लगता है ये 1540, 1540 इन्फोसिस के लिए एक अहम लेवल है। ये थोड़ा सा नीचे ड्रॉ हो रहा है, ये, ये सॉरी, ये लेवल्स 1540 एक अहम लेवल है। इसके नीचे का 1540 के नीचे का स्टॉप लॉस होना चाहिए। करेक्शन में अगर ये डाउनवर्ड मतलब कि जो हमारा ये डाउनवर्ड स्लोपिंग फ्लैग है इसके लोअर बैंड के अराउंड, लोअर चैनल के अराउंड मिलता है तो आंखें बंद करके लेना चाहिए। ब्लाइंड बाय है, ब्लाइंड बाय है ये। और देखिए रिस्क पर टेकिंग है, गिरावट में ले रहे हैं, स्टॉप लॉसेस वेल डिफाइंड है। और अभी मैं आपको दिखाऊंगा एक कैश सेगमेंट वाला stock, मैं आपको दिखाऊंगा एक कैश सेगमेंट वाला stock दिखाऊंगा। कैश सेगमेंट वाला stock दिखाऊं तो उससे पहले मैं छोटा सा एक अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं। देखिए ये है हमारी OPTION सेगमेंट की परफॉर्मेंस अगस्त सीरीज की, और यहाँ पर हमारा प्रॉफिट आपके सामने है, 24,000 का प्रॉफिट हमने डिलीवर करा है और ये प्रॉफिट पॉकेट के अंदर आया है। देखिए लोग हमें क्वेरी करते हैं nifty का ट्रेड दो, nifty Bank का ट्रेड दो, अरे डेली में तीन तीन चार चार ट्रेड करके पैसे कहाँ आते हैं। मात्र उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये ले रहे हैं, उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये ले रहे हैं, चौबीस हज़ार रुपये का दोस्तों, चौबीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट डिलीवर करा है। और कुछ क्या है कि लोग शिकायत करने वाले तो कहते हैं सेल्फ प्रमोशन कर रहे हैं, अरे प्रमोट कर रहे हैं, अपनी परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं, उसको आप लोगों के सामने हाईलाइट कर रहे हैं। कोई यार अंडे चावल नहीं बेच रहा हूँ मैं, मतलब किसी और चीज़ को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ। जो चीज़ मेरे हाथ की है, जो मेरे हाथ का ओनर है, वो चीज़ मैंने आपको दिखाई है, वो चीज़ मैंने आपको दिखाई है। और अब मैं आपको दिखाता हूँ एक कैश सेगमेंट का stock जो मुझे लगता है ओवर वेट क्वांटिटी में लेना चाहिए, और ये, ये वाला stock है दोस्तों गोदरेज एग्रोवेट। देखिए गोदरेज एग्रोवेट, और यहाँ मेरी hedge fund trend line draw हुई है, hedge fund trend line draw हुई हुई है। और यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ये एक तो मैंने ये सपोर्ट ड्रॉ करा हुआ है, मेरा बड़ा क्लियर है, 484 के नीचे की क्लोजिंग आ जाए तो निकल जाए।
513 के राउंड चल रहा है, 513 के राउंड चल रहा है। और मेरा ये स्ट्रांग बिलीव है, मेरा ये स्ट्रांग बिलीव है, ये जिस तरीके का टेक्निकल स्ट्रक्चर है, ये stock 20-25% महीना डेढ़ महीने के अंदर एक दिन में उछाल मारेगा। तो जिस तरीके का टेक्निकल स्ट्रक्चर है, खरीदें जब कोई फैंसी नहीं है। हेज फंड ट्रेंड लाइन भी सपोर्ट कर रही है, SWINGTRADING भी सपोर्ट कर रही है, सपोर्ट भी जो है इसका वो चीख चीख के बोल रहा है ले लो। तो buy when on the cycle of contraction, sell on the cycle of expansion. जब भैया फैंसी है तब बेचेंगे और जब फैंसी नहीं है तब खरीदेंगे। तो देखिए आज मैंने बेहतरीन आपके साथ 17,500 के स्तरों पे क्या करना है, मुझे लगता है मौका है। nifty पे अपना व्यू चार्ट्स के साथ शेयर करा, nifty Bank में अपना व्यू चार्ट्स पे शेयर करा, बेहतरीन STOCKPICKS आप लोगों के साथ शेयर करी। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। अपना प्यार और स्नेह बनाए रखिएगा, फिर मिलेंगे। Thank you.